हेलो एवरीवन, आज हम लॉ ऑफ टॉर्ट्स का जो केस डिस्कस करेंगे वो डिफेंसेस अगेंस्ट टॉर्शियस लाइबिलिटी पर बेस्ड है। और यहाँ पे इस केस के फैक्ट कुछ इस तरह से हैं। इस केस में, अ, क्या होता है कि ऑनर ऑफ जो सिनेमा होते हैं, सिनेमा का जो ऑनर होता है जो कि डिफेंडेंट है यहाँ पे, तो वो किसी इवेंट को करवाने के लिए एक जो बैनर है, एक होर्डिंग बैनर है, वो अपने सिनेमा के पास लगवाता है। और अचानक से क्या होता है कि बहुत जैसे तूफान आता है, बहुत तेज़ आंधी चलती है, तो उसकी वजह से वो जो बैनर होता है वो कोलैप्स हो जाता है। और जब वो कोलैप्स हो जाता है, गिर जाता है, तो वो प्लेंटिफ के सर पे लग जाता है या उसको कहीं पर भी उसकी वजह से इंजरी आ जाती है। और प्लेंटिफ यहाँ पे क्या करता है, वो कंपनसेशन की डिमांड करता है। तो जैसे ही यहाँ पे प्लेंटिफ कंपनसेशन की डिमांड करता है तो डिफेंडेंट कहता है यहाँ पे कि ये तो एक्ट ऑफ गॉड है, यहाँ पे जो आंधी आई है, स्टॉर्म आया है, आ, इसमें तो मैं तो कुछ नहीं कर सकता। और डिफेंडेंट का ये कहना होता है यहाँ पे प्लेंटिफ को मैं कंपनसेशन नहीं दूंगा। तो कोर्ट यहाँ पे कुछ चीज़ों को ऑब्जर्व करती है और कोर्ट ये कहती है कि ये बैनर है, बी है यहाँ पे, आ, तो यहाँ पे जो बैनर है वो बैनर जिस तरह से लगा था वो बिल्कुल भी ठीक तरह से नहीं लगा था, यानी कि सही से नहीं लगा था कि वो नॉर्मल हवा पे भी गिर जाता। तो यहाँ पे एक चीज़ तो कोर्ट ये ऑब्जर्व करती है कि यहाँ पे जो डिफेंडेंट है उसकी तरफ से नेग्लिजेंस कमिट हुई है। सेकेंड चीज़ यहाँ पे कोर्ट ये कहता है कि आप जो वेलोसिटी ऑफ, अ, वाइंड थी, यहाँ पे विंड थी, वो 27 माइल्स थी। और ये मानसून सीज़न में अगर हम बात करें तो मानसून सीज़न में यहाँ पे ये इतना ज़्यादा नहीं था कि यहाँ पे आप एक्ट ऑफ गॉड का डिफेंस दे सको। अगर आपने बहुत अच्छे से सब कुछ फिक्स किया है तो इतनी हवा से कुछ भी दिक्कत नहीं होगी। तो यहाँ पे जो है आपकी पूरी तरह से गलती है, आपको नेग्लिजेंस, नेग्लिजेंट एक्ट है ये, और आप नेग्लिजेंट एक्ट को एक्ट ऑफ गॉड के अंडर में डि-, अ, डिफेंस में नहीं ले सकते हो। तो इस केस में महेंद्र नाथ मुखर्जी के केस में कंपनसेशन जो है वो प्लेंटिफ को अलाउ किया जाता है। इसके बाद आज हम जो नेक्स्ट केस डिस्कस करने वाले हैं इसका नाम है Hall versus Brooklands Auto Racing Club. 1932 का केस है, इसको डायरेक्टली ऑटो रेसिंग क्लब के नाम से भी जानते हैं। तो इसमें भी वही सेम फॉर्मूला यूज़ हुआ है, वॉलेंट्री नॉन फिट इंजूरिया। इसमें क्या होता है कि जो स्पेक्टेटर्स होते हैं यानी जो दर्शक होते हैं, मोटर रेस केसिंग है यहाँ पे, मोटर रेस, अ, रेसिंग में यहाँ पे जो इवेंट होता है उसमें काफ़ी सारे दर्शक होते हैं। तो अचानक से क्या होता है कि, अ, पिछले काफ़ी सालों से ऐसे कभी भी किसी को कोई इंजरी नहीं आती है। तो यहाँ पे जब रेसिंग के टाइम पे दो, अ, जो दो मोटर रेसिंग के टाइम पे दो मोटर्स जो हैं गाड़ियाँ आपस में कोलैप्स हो जाती हैं, जिसकी वजह से एक स्पेक्टेटर को जो कि प्लेंटिफ है यहाँ पे उनको चोट लग जाती है और वो कंपनसेशन क्लेम करते हैं कि मुझे यहाँ पे इनके एक्ट की वजह से चोट लग गई है और मुझे कंपनसेशन चाहिए। तो यहाँ पे कोर्ट क्या कहता है कि जब आप सबसे पहले तो यहाँ पे जब आप जैसे कोई भी मैच देखने जाते हो या कुछ भी देखने जाते हो, जब आपको पता होता है कि आप उस उतनी दूरी पे बैठे हो जहाँ पे अगर, जहाँ पे आपको इंजरी हो सकती है, आप इस चीज़ को जानते हो लेकिन तब भी आप वहाँ बैठ रहे हो, ठीक है। जैसे ही आप उस चीज़ में आपने उसकी टिकट खरीदी और जब आप टिकट खरीदने के बाद आप उस जगह पे बैठ रहे हो तो इसका मतलब ये है कि आप कंसेंट दे रहे हो, आपको पता है। जैसे कि आपने देखा होगा कि जो क्रिकेट मैच में होता है कि कई बार ऐसा होता है कि जो बॉल है वो ऑडियंस के बीच में चली जाती है, तो ऐसे में अब जब ऑडियंस के बीच में वो चली गई है तो यहाँ पे उस चीज़ का डिफेंस नहीं लिया जा सकता कि डिफेंस सॉरी यहाँ पे उस चीज़ के लिए क्लेम नहीं कर सकते कि मुझे बॉल आके लग गई या मुझे कोई गाड़ी आके लग गई, मुझे चोट लग गई है, मुझे इसके लिए क्लेम चाहिए, क्लेम करते हो आप कंपनसेशन के लिए नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पे जैसे ही आप वहाँ पे क्या करते हो, टिकट लेके वहाँ जाते हो तो आप अपनी इंजरी के खुद उसको रिस्क ले लेते हो। और जब आप उस, उसी एक पर्टिकुलर एरिया में बैठते हो जहाँ पे वो चीज़ आपको इफ़ेक्ट कर सकती है तो यहाँ पे आपको डिफेंस नहीं मिलेगा। और यहाँ पे कोर्ट जो है कंपनसेशन क्लेम को रिजेक्ट कर देती है। इसके साथ एक और केस है बॉल्टन वर्सेस स्टोन का केस। इस केस में भी यही होता है कि एक पर्सन जो है वो क्रिकेट बॉल से हिट हो जाता है और इस केस में भी उसको डैमेजेस जो है वो कोर्ट ग्रांट नहीं करती है। अब जो हम केस डिस्कस करने वाले हैं उसका नाम है TC Balakrishnan versus TR Subramaniam. ये 1968 का केस है। इस केस में क्या होता है, ये केस बेसिकली नेग्लिजेंस पर बेस्ड है कि नेग्लिजेंट अगर आपका एक्ट है तो यहाँ पे आपको वॉलंटियर नॉन फिट इंजूरिया का जो प्लेंटिफ है वो डिफेंस दे सकता है और यहाँ पे सॉरी जो इसको डिफीट कर देगा, इसको जो डिफेंस है इसका उसको डिफीट कर देगा वॉलंटियर नॉन फिट इंजूरिया का। तो इस केस में कुछ फैक्ट इसके इस तरह है कि एक पूरम सेलिब्रेशन होता है और उसमें साउथ में होता है, वहाँ पे काफ़ी लाखों लोग उसको अटेंड करते हैं और जो प्लेंटिफ है वो भी उसको अटेंड करता है, अपने फादर के साथ उसको अटेंड करता है। और यहाँ पे उसको जैसे ही एक वहाँ पे एक अचानक से एक्सप्लोज एक्सप्लोजन होता है और जो कोकोनट शेल होती है उसमें से एक्सप्लोसिव मटेरियल बाहर निकलता है जिसकी वजह से पूरा एक्सप्लोजन हो जाता है। और जनरली इस फेस्टिवल में ऐसा होता था कि यहाँ पे फायर जो है उसको एक्सप्लोज किया जाता था, एक्सप्लोसिव होती थी और यहाँ पे इसी सब चीज़ों को देख के इस सेलिब्रेशन को मनाया जाता था। तो यहाँ पे जो एक्सप्लोसिव एक्ट होता है उसकी वजह से जो प्लेंटिफ है वो इंजर्ड हो जाते हैं। तो यहाँ पे जो काफ़ी सारे जो कॉन्ट्रैक्टर्स होते हैं वो इन सब चीज़ों में इंगेज्ड होते हैं जो ये एक्सप्लोसिव डिवाइस को बनाते हैं। और इस इस सेलिब्रेशन के टाइम पे यहाँ पे एक शेल जो है वो वर्टिकली जाने के बजाय हॉरिजॉन्टली जाती है, जिसकी वजह से वो क्राउड में चली जाती है और प्लेंटिफ इंजर्ड हो जाता है। तो यहाँ पे इस केस में ये कहा जाता है कि जो नेग्लिजेंस एक्ट है वह कॉज हुआ है डिफेंडेंट के एम्प्लॉयज़ के थ्रू। डिफेंडेंट के एम्प्लॉयज़ ने इस एक्ट को किया है और यहाँ पे जो प्लेंटिफ है, प्लेंटिफ की यहाँ पे कोई गलती नहीं है क्योंकि यहाँ पे लाखों लोग हैं, अगर आप इस चीज़ का डिफेंस बोलोगे कि प्लेंटिफ ने खुद से ही रिस्क को जो है वो कंसेंट किया है, वॉलंटियर नॉन फिट इंजरिया किया है, तो यहाँ पे लाखों लोग इतने पागल नहीं हैं कि वो यहाँ पे खुद अपनी जान का या इंजरी का रिस्क लेने के लिए जाएंगे। तो यहाँ पे कोर्ट यही कहती है कि डिफेंडेंट के एम्प्लॉयज़ की गलती है जिन्होंने कोकोनट, कोकोनट शेल को बनाया है, तो मास्टर इस केस में लाइबल होगा। इस केस में और जो है डिफेंडेंट जो है वो प्ली लेता है तो उसकी प्ली को भी यहाँ पे कोर्ट रिजेक्ट करता है और वो ये कहता है कि सारे लोग यहाँ पे रिस्क जो है रिस्क सॉरी सारे लोग यहाँ पे जो है वो फेस्टिवल को सेलिब्रेट करने आते हैं और यहाँ पे वो इस चीज़ को जानते हैं कि यहाँ पे एक्सप्लोशन होता है, लेकिन यहाँ पे वो इस चीज़ के लिए कंसेंट नहीं देते हैं कि वो जो भी एक्सप्लोसिव एक्ट होगा वो गलत तरह से होगा और वो उनको चोट पहुँचाएगा। और इसके साथ ही यहाँ पे जो डिफेंडेंट एक और चीज़ कंसेंट करते हैं कि लाखों लोग यहाँ पे आते हैं, इसे देखते हैं और हमेशा से आ रहे हैं, अभी तक ऐसा कुछ नहीं हुआ है। तो यहाँ पे कोर्ट कहते हैं कि जब आप इस चीज़ का डिफेंस नहीं ले सकते हो कि अभी तक ऐसा कुछ नहीं हुआ तो आपकी लाइबिलिटी इस बार नहीं बनेगी, आपकी लाइबिलिटी यहाँ पे बनेगी अगर आपकी तरफ से कोई एक्ट होगा। आपको इस चीज़ को लेके पूरा केयरफुल रहना चाहिए था। और इस केस में कोर्ट ये भी कहता है कि ये जो केस है ये पूरी तरह से किस पर बेस्ड है, ये नेग्लिजेंस पर बेस्ड है। और यहाँ पे जो नेग्लिजेंस है वो डिफेंडेंट के जो एग्जैक्ट डिफेंडेंट यानी मास्टर जो है उसकी तरफ से नहीं है, लेकिन मास्टर की जो सर्वेंट्स हैं जिन्होंने उसको बनाया है, मास्टर के एम्प्लॉयज़ की तरफ से है। लेकिन यहाँ पे मास्टर भी लाइबल होगा क्योंकि मास्टर जो है यहाँ पे जनरली क्या होता है टोर्ट में, मास्टर अपने एम्प्लॉयज़ के एक्ट के लिए लाइबल होता है। अगर वो कोई एक्ट ऐसा कर रहे हैं तो वो लाइबल होगा। और इस केस में जो टॉर्शियस एक्ट है एम्प्लॉयज़ का, उसके लिए यहाँ पे डिफेंडेंट की जो लाइबिलिटी है वो पूरी तरह से बनेगी और डिफेंडेंट यहाँ पे जो है उसको पे करेगा, किसको, प्लेंटिफ को पे करेगा। तो ये जो अभी हमने केसेस डिस्कस किए हैं ये सभी टॉर्ट में आ, किस पे बेस्ड हैं, ये वॉलंटियरली नॉन फिट इंजीरिया पर बेस्ड हैं। और इससे पहले वाली वीडियो में भी ये केस इस पे बेस्ड हैं। आगे आने वाली वीडियोस में जो है मैं नेग्लिजेंस से रिलेटेड कुछ केसेस लेकर आऊँगी, तो चैनल को subscribe कीजिए एंड जितना हो सके उसको शेयर कीजिए। Thank you.